हे गाइस, स्वागत है आप सभी का perfect stock market analysis channel में। आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं कि आपको swing trading के लिए स्टॉक का सिलेक्शन कैसे करना है। सिलेक्शन करने के बाद आप एक अच्छी स्ट्रैटेजी अगर आप यूज़ करेंगे तो swing trading में आपके प्रॉफिट होने के चांसेस यहाँ पर बढ़ सकते हैं। तो swing trading के लिए सबसे पहले आपको क्या-क्या करना है यहाँ पर है, उसके बाद हम देखेंगे कि आपको swing trading के लिए कि सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात है आपको स्टॉक का सिलेक्शन कैसे करना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट बात होती है स्टॉक का सिलेक्शन करना, क्योंकि आप देखिए अगर एक अच्छे क्वालिटी का स्टॉक सेलेक्ट करेंगे, उसी के साथ साथ अगर आप स्टॉक का सिलेक्शन के साथ साथ उसका फंडामेंटल देखेंगे, बाकी सभी चीज़ें देखेंगे, लेकिन इसके लिए आपको कुछ भी करना नहीं है, सिर्फ एक क्लिक करेंगे आपको पता चलेगा कि मार्केट में मेरे हिसाब से क्वालिटी वाले स्टॉक कौन से हैं और उन स्टॉक के अंदर अगर मुझे कोई अपॉर्चुनिटी मिलेंगी तो डेफिनेटली मैं उसके अंदर निवेश करूँगा। तो उसके बाद आपके प्रॉफिट होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो ये जो पूरा तरीका है मैं आपको इस वीडियो में यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर होता क्या है, लोग कभी भी stock market में आते हैं और आने के बाद यहाँ पर क्या करते हैं, कोई भी रैंडम स्टॉक यहाँ पर उठाते हैं और उसके अंदर निवेश कर देते हैं। लेकिन देखिए आपको यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहले देखिए निवेश करने के यहाँ पर तीन तरीके होते हैं। एक तो होता है यहाँ पर इंट्राडे होता है, दूसरा जो होता है यहाँ पर swing trading होती है और एक जो होती है यहाँ पर एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग यहाँ पर होती है। इंट्राडे में तो यहाँ पर कुछ नहीं है, इंट्राडे में आपका एक दिन का ही पूरा खेल रहता है, मतलब सुबह नौ बजे, ओके, नौ बज के पंद्रह मिनट मार्केट स्टार्ट होता है, साढ़े तीन बजे तक आपको यहाँ पर क्या करना होता है, एग्जिट करना होता है। तो उसके अंदर आपको तो कुछ फंडामेंटल की ज़रूरत है नहीं है, क्योंकि अगर आप फंडामेंटल खराब भी रहेगा तो आप सेलिंग में जाएंगे और अगर अच्छा रहेगा तो आप बाइंग में जाएंगे, क्योंकि अगर लॉन्ग टर्म में स्टॉक अच्छा ही करने वाला है तो डेफिनेटली उसके अंदर आपको एक अच्छा खासा प्रॉफिट यहाँ पर हो सकता है। लेकिन इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर आती है जब आप स्विंग ट्रेड लेते हैं। स्विंग ट्रेड यहाँ पर क्या है, देखिए swing trading का मतलब होता है अगर आपने मान लीजिए आज आपने कोई भी शेयर को खरीद लिया और उसे आपने एक दिन से ज़्यादा अपने अकाउंट में रखा तो उसको swing trading कहा जाता है। मतलब एक दिन से ज़्यादा मतलब कितना भी हो सकता है, ओके, एक दिन से ज़्यादा मतलब आप दस दिन में, पाँच दिन में, ओके, पंद्रह दिन में, बीस दिन में, एक मंथ में, दो मंथ में आपने बेच दिया तो आपको जबकि प्रॉफिट आ जाएगा या आपको लॉस हो रहा है तो आप लॉस में यहाँ पर निकाल सकते हैं, तो उसे swing trading कहा जाता है। अब देखिए swing trading के लिए इंपॉर्टेंट बात होती है, अगर कोई क्वालिटी स्टॉक का मतलब क्या है, अगर मान लीजिए कोई मार्केट में बहुत ही अच्छी कंपनी, क्वालिटी वाली कंपनी, मतलब क्या है उसके फंडामेंटल अच्छे हैं, कंपनी काफ़ी अच्छी है, अगर ऐसी कंपनी है तो डेफिनेटली लॉन्ग टर्म में तो ऊपर ही जाने वाली है वो, है कि नहीं? क्योंकि देखिए लॉन्ग टर्म में ऐसी कंपनियां क्या होती है, हमेशा ऊपर ही जाती है, तो ऊपर ही जाने वाली है। तो आप क्या करेंगे, एक लॉन्ग टर्म में ऊपर जाने वाली कंपनी है, अब लॉन्ग टर्म वाला बंदा क्या करेगा, लॉन्ग टर्म बंदा वाला क्या करेगा, अगर कोई शेयर गिर रहा है तो उसके अंदर यहाँ पर निवेश करेगा, ओके ठीक है। लॉन्ग टर्म के लिए वो क्या करेगा, एक साल, दो साल, तीन साल, पाँच साल, ओके, वो क्या करेगा उसके अंदर पोजीशन बना के रह जाएगा। लेकिन स्विंग ट्रेडर क्या करेगा, स्विंग ट्रेडर क्या करेगा, ऐसा ऊपर गया शेयर फिर से नीचे आ गया, तो यहाँ पर जैसे ये हाई ब्रेक हो गया यहाँ पर एंट्री करेगा, फिर ये यहाँ तक चला जाएगा तो यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग करेगा, ओके ठीक है, फिर से वो स्टॉक नीचे आ जाएगा तो वो क्या करेगा, फिर से इस हाई को ब्रेक करेगा तो यहाँ पर फिर से निवेश करेगा और ऊपर जाएगा तो प्रॉफिट बुक करेगा, ओके। इस तरीके से होता है, ये एक स्विंग ट्रेडर काम करता है, ये स्विंग ट्रेडर काम करता है। लेकिन लॉन्ग टर्म वाला क्या करता है, यहाँ पर निवेश करता है और जब तक एक मोमेंटम चालू रहता है, जब तक उसके बाद फिर से फिर से और फिर से इस तरीके से ऊपर जाता है मार्केट, तो यहाँ पर मार्केट क्या होता है, जब तक ऊपर जाता है दस साल पाँच साल, ओके, ऐसे लॉन्ग टर्म में यहाँ पर क्या करता है वो दो तीन साल के बाद भी यहाँ पर बेच देता है। तो इस तरीके से एक लॉन्ग टर्म वाला निवेशक यहाँ पर काम करता है।
तो हमें क्या करना है, स्विंग ट्रेड के लिए भी एक लॉन्ग टर्म वाला जैसा बंदा एक अच्छा खासा स्टॉक यहाँ पर चुन रहा है, सेलेक्ट कर रहा है, उसी तरीके से हमें क्या करना है, ये जो लॉन्ग टर्म वाला बंदा है उसी स्टॉक में हमें भी पोजीशन बनाना है, लेकिन एक शॉर्ट टर्म में यहाँ पर पोजीशन बनाना है और निकल जाना है। ओके ठीक है, यहाँ पर एक छोटे छोटे स्विंग हम पकड़ लेंगे और उससे हम अपना कैपिटल यहाँ पर क्या आएंगे, यहाँ पर बढ़ा देंगे। तो ये होता है एक स्विंग ट्रेडर का एक माइंडसेट यहाँ पर होता है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले एक अच्छे क्वालिटी वाले स्टॉक आपको कैसे पकड़ना है, इसको सेलेक्ट कैसे करना है। कुछ भी आपको नहीं करना है, जो मैं बताऊँगा उसका अगर आप करेंगे तो आपको हर दिन मतलब क्या है देखिए, उसे अगर करेंगे तो आपको एक लिस्ट मिल जाएंगी उस स्टॉक की जो कंपनी मार्केट में काफ़ी अच्छी है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं, सबसे पहले जाते हैं यहाँ पर। ओके ठीक है, अब देखिए यहाँ पर वीडियो शुरू करने से पहले, बाकी चीज़ें देखने से पहले अगर आपने purple stock market analysis channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए, क्योंकि अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करेंगे तो क्या हो जाएगा, मैं जो भी यहाँ पर वीडियो बनाता हूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत यहाँ पर मिलते जाएंगे। अब देखिए यहाँ पर देखते हैं सबसे पहले आपको क्या करना है। देखिए आपको आना है screener dot in. Okay, screener dot in के मैंने ऑलरेडी काफ़ी वीडियो बनाए हैं, अगर आपने नहीं देखा तो यहाँ पर जाकर देखिए। ओके, पेन स्टॉक के बारे में, ओके ठीक है, जैसे कि बाकी जो है यहाँ पर देखिए स्टॉक स्क्रीनर का इस्तेमाल कैसे करना है, इसे जाकर जरूर देखिए। इसके अंदर मैंने काफ़ी चीज़ें बताई है। उसके बाद यहाँ पर swing trading का है, वो भी यहाँ पर जाकर आप जरूर देख सकते हैं यहाँ पर। ओके ठीक है, तो चलिए अब यहाँ पर देखते हैं कि आपको यहाँ पर क्या करना है। सबसे पहले आना है स्टॉक स्क्रीनर पर। यहाँ पर आने के बाद आपको एक स्क्रीन यहाँ पर तैयार करना है। ओके ठीक है, मतलब क्रिएट करना है। तो आपको अगर पता नहीं है तो उसका भी मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है कि आपको ओके स्टॉक स्क्रीनर पर कैसे बनाए खुद का स्क्रीनर, ओके जो आपको स्टॉक यहाँ पर देता जाएगा। ओके ठीक है, तो ये वीडियो जाकर देखिए इसका कैसे इस्तेमाल करना है आपको, मतलब स्क्रीनर खुद का कैसे बनाना है, तो यहाँ पर जाकर आपको पता चलेगा। तो इसके अंदर आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पर कौन से कौन से फैक्टर आपको लगाने हैं वो यहाँ पर पता चलेगा। देखिए करंट प्राइस जो है मतलब क्या है, वन रुपये से ज़्यादा होना चाहिए। ओके ठीक है, ये हमने सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद मार्केट कैपिटल जो है उसका हंड्रेड से ज़्यादा होना चाहिए, ये भी हमने सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद प्राइस टू बुक वैल्यू मतलब क्या है, जैसे कि मान लेते हैं ये प्राइस है, ओके, और नीचे बुक वैल्यू है, तो इसका जो रेशो है ना वो क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन हंड्रेड होना चाहिए। ओके ठीक है, तो ये यहाँ पर है, मतलब क्या है, देखिए अभी बुक वैल्यू का मतलब क्या होता है, मान लीजिए कंपनी के अभी जो चल रहा है, ओके, अगर इस कंपनी को बेच दिया जाए तो एक शेयर के बदले उसका कितना कीमत हो सकता है, उसके एसेट वगैरह, लैंड वगैरह सभी चीज़ें अगर बेच दी जाए उसका एक शेयर की कीमत कितनी हो सकती है, उसका जो प्राइस होता है उसे कहा जाता है बुक वैल्यू। उसके बाद यहाँ पर दे दूसरा है यहाँ पर डेप्ट टू इक्विटी रेशो, वो लेस देन वन है। ओके, उसके बाद यहाँ पर इंटरेस्ट कवरेज रेशो ये थ्री टाइम्स होना चाहिए। इंटरेस्ट कवरेज रेशो का मतलब क्या होता है, देखिए तो अगर कंपनी के पास कुछ लोन वगैरह है तो उसे चुकाने के लिए कंपनी कितने टाइम्स, मतलब कि कंपनी के पास कितना गुना पैसा है जो लोन कंपनी यहाँ पर चुका सकती है। ओके, वो फैक्टर यहाँ पर डिसाइड करता है यहाँ पर थ्री। तो जितना ज़्यादा फैक्टर होगा वो अच्छा, मतलब क्या है, कंपनी के पास अगर दस लाख का लोन है तो वो कंपनी का थ्री टाइम्स है, मतलब कंपनी तीन गुना तक तो ये मतलब यहाँ पर क्या कर सकते हैं, यहाँ पर अपना लोन चुका सकते हैं। ओके ठीक है, यहाँ पर उसके बाद यहाँ पर O P M five years greater than price to earning, okay ये यहाँ पर है। उसके बाद यहाँ पर पी जी रेशो है ग्रेटर देन वन है, ओके ये भी यहाँ पर है, ओके ये भी यहाँ पर है। देखिए इन सभी को देखिए, इसको आप वीडियो को क्या करिए, वीडियो को पॉज करिए, उसके बाद इसे देखिए। उसके बाद देखिए यहाँ पर लास्ट में कौन सा है, लास्ट में यहाँ पर है earning per share latest quarter is greater than price to earning, okay ठीक है। मतलब क्या है, लेटेस्ट कॉस्ट, लेटेस्ट क्वार्टर का अर्निंग पर शेयर जो भी होगा, तो मैं आपको एक शेयर का भी यहाँ पर बताऊंगा आपको जो होना चाहिए, earning per share latest quarter का ग्रेटर देन होना चाहिए प्राइस टू अर्निंग से, ओके ठीक है, वो यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है। तो इस तरीके से इन सभी को आप क्या करिए, यहाँ पर स्क्रीनशॉट लीजिए, ओके, और इसे क्या करिए, एक स्क्रीनर के नाम से इसे सेलेक्ट करिए। मैं क्या करता हूँ, अब ये जो स्क्रीनर मैंने बनाया था इसे रन दिस क्वेरी, इसे मैं रन कर देता हूँ। अब देखिए मेरे पास कितने स्टॉक आते हैं। आपने यहाँ पर देखा होगा मार्केट में इतने सारे स्टॉक है, इन सभी स्टॉक में से सिर्फ मेरे पास 47 स्टॉक आ चुके हैं। 4000 5000 स्टॉक होंगे मार्केट में, है क्या नहीं? तो इतने स्टॉक में से मेरे पास कितने आ चुके हैं, सिर्फ 47 स्टॉक आ चुके हैं। मतलब आप समझ सकते हैं हमने 4-5 हज़ार स्टॉक में से 47 ऐसे स्टॉक चुने हैं जिसके फंडामेंटल काफ़ी अच्छे हैं, उसके ऊपर कोई कर्जा नहीं है, इंटरेस्ट कवरेज रेशो काफ़ी अच्छा है, साथ ही कंपनी के ऊपर कुछ कर्जा है नहीं है, और बाकी चीज़ें कंपनी का अर्निंग पर शेयर अच्छा है। ये सभी सेलेक्ट करके हमने 47 स्टॉक सेलेक्ट किए। अब ऐसा नहीं कि इसको आप आ, मतलब आग बंद करके ऐसे स्टॉक में आपको निवेश कर देना है, ऐसी गलती आपको नहीं करनी है। अब क्या करना है हमें, अब देखिए आपको क्या करना है, अब अब यहाँ पर आपको जाना है इसके अंदर, और इसके अंदर आपको जाने के बाद यहाँ पर बाकी चीज़ें क्या करनी है, देखिए यहाँ पर। तो यहाँ पर आपको कोई भी स्टॉक सेलेक्ट करना है, जैसे कि मान लेते हैं मैं एक आंध्रा पेपर, ओके ठीक है, इसे सेलेक्ट कर देता हूँ, ओके इस स्टॉक को, ओके ठीक है। यहाँ पर देखिए अब मैंने इसे सेलेक्ट कर लिया। अब देखते हैं इसके फंडामेंटल, हमने जो स्टॉक का सिलेक्शन किया है अब इस स्टॉक के बारे में देखते हैं कंपनी किस तरीके से। देखिए सबसे पहले यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा इसका मार्केट कैपिटल वगैरह बाकी चीज़ें देखने को मिलेंगी। तो देखिए सबसे पहले अब आपको कुछ नहीं करना है, अब ये सभी चीज़ें हमने तो ऑलरेडी डिसाइड की है, क्योंकि जो हमने स-, मतलब क्राइटेरिया लगाया था उसी हिसाब से तो स्टॉक आ चुका है। अब बाकी चीज़ें आपको क्या देखनी है, कंपनी का देखिए मार्केट मतलब प्रमोटर की होल्डिंग कितनी है, ओके ठीक है, मतलब अच्छी खासी होल्डिंग है, 50 से ऊपर होंगी तो अच्छी खासी होती है, ओके ओके। उसके बाद देखिए अर्निंग पर शेयर एक सौ चौदह रुपीज़ कंपनी यहाँ पर कमा रही है एक शेयर के बदले। इंटरेस्ट कवरेज रेशो देखिए 91.6 है, मतलब काफ़ी अच्छा है। उसके बाद यहाँ पर देखिए रिटर्न जो है एक साल में कंपनी ने 22% का रिटर्न दिया है, और प्रॉफिट वेरिएशन अच्छा खासा मतलब कितना है, फाइव ईयर्स में 42.4% है। उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर सेल्स ग्रोथ देखिए 3 ईयर्स की 18% है, बाकी इसकी फेस वैल्यू दस रुपये यहाँ पर है। अब देखिए आपको यहाँ पर नेक्स्ट क्या करना है, यहाँ पर आना है नीचे और यहाँ पर देखिए profit and loss statement, profit and loss statement में यहाँ पर देखिए प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में आपको देखने के बाद यहाँ पर देखिए आपको देखना है नेट प्रॉफिट। नेट प्रॉफिट देखिए हर साल कंपनी का नेट प्रॉफिट क्या होना चाहिए, बढ़ना चाहिए। जैसे कि यहाँ पर 200 करोड़ है, यहाँ पर 213 करोड़ है, तो अगला जो होना चाहिए था 213 करोड़ से थोड़ा बहुत ज़्यादा होना चाहिए था, इस तरीके से होना चाहिए था। ऐसा नहीं है। आपको क्या करना है, 2023 है, 2023 के पहले तीन, ओके तीन चार साल देखना है आपको यहाँ पर। ओके ठीक है, तो जैसे कि ये 522 करोड़ दिखाई दे रहा है, इसके पहले आपका ज़्यादा हो, मतलब थोड़ा इससे कम होना चाहिए तो नॉर्मल, इसके पहले थोड़ा सा कम होना चाहिए था, लेकिन ये बहुत ही ज़्यादा कम हो चुका है। ऐसा नहीं, मतलब क्या है, अगर तीन चार साल आप पीछे चले जाएंगे तो ये यहाँ पर 213 करोड़ है या 213 करोड़ से ज़्यादा होना चाहिए था, जैसे कि 250 करोड़, इसके बाद यहाँ पर 200 या 300 करोड़ होना चाहिए, 300 करोड़ के बाद 522 करोड़, ऐसा थोड़ा ग्रोथ में होना चाहिए। ओके ठीक है, मतलब ये ग्राफ जो है हमेशा ग्रोथ में यहाँ पर आपको ऐसा ऊपर जाता हुआ देखना चाहिए। ओके, ऐसा नहीं है तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, इसे आप हटा सकते हैं। मतलब देखिए हम इसमें से बहुत ही अच्छे क्वालिटी वाले स्टॉक ढूंढ रहे हैं। ओके ठीक है, अब देखिए अर्निंग पर शेयर भी क्या होनी चाहिए, अर्निंग पर शेयर भी लास्ट तीन चार साल की क्या होनी चाहिए, हमेशा बढ़नी चाहिए। ओके, लेकिन यहाँ पर कम हो चुकी थी, इस स्टॉक को हम सिलेक्शन नहीं करेंगे। ओके ठीक है, यहाँ पर तो चलिए अब दूसरा स्टॉक देखते हैं, इसे मैं क्लोज कर देता हूँ। अब देखते हैं जैसे कि यहाँ पर देखते हैं, ओके ठीक है, तो चलिए यहाँ पर देखते हैं हम, ओके जेके पेपर देखते हैं। ओके ठीक है, इसके अंदर देखेंगे प्रमोटर की होल्डिंग अच्छी मतलब है 49.6% मतलब 50% के नज़दीक है, अच्छी बात है। दूसरी बात यहाँ पर देखेंगे बाकी सभी चीज़ें हमने देखी है, कोई चीज़ दिक्कत वाली बातें नहीं है यहाँ पर, सिर्फ हमें जाना है प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में। यहाँ पर देखिए यहाँ पर क्या हुआ है, यहाँ पर देखिए 2000, ओके ठीक है सॉरी ये 2023 का है। 2023 में देखिए 2023 में कंपनी को 1208 करोड़ का है, इसके पहले पाँच सौ चवालीस करोड़, दो सौ सैंतीस करोड़। तो मतलब देखें तो तीन साल में से तो कंपनी का क्या हो रहा है, हर साल कंपनी का प्रॉफिट बढ़ रहा है। ओके ठीक है, उसके बाद यहाँ पर देखेंगे अर्निंग पर शेयर, यहाँ पर देखिए चौदह करोड़, बत्तीस करोड़, सेवेंटी सॉरी चौदह रुपीज़ अर्निंग पर शेयर। ओके ठीक है, ये देखिए earning per share fourteen rupees earning per share, thirty two rupees, seventy rupees. Okay इस तरीके से मतलब देखिए क्या हो रहा है, हर साल लास्ट थ्री इयर्स का अगर हम देखेंगे मतलब करंट ईयर से, तो कंपनी का क्या हो रहा है, प्रॉफिट और अर्निंग पर शेयर यहाँ पर बढ़ रही है, अच्छी बात है ये। ओके ठीक है, अब देखते हैं इस स्टॉक के बारे में। बाकी चीज़ें जैसे कि आप इन्वेस्टर वगैरह देखिए, ये सभी चीज़ें देखने के लिए आपको काफ़ी कम टाइम लगेगा। यहाँ पर देखेंगे एफ आई की होल्डिंग देखिए काफ़ी अच्छी है, मतलब टेन परसेंट होल्डिंग है। और 2000 देखिए जून में यहाँ पर होल्डिंग बढ़ चुकी है। यहाँ पर आप देखेंगे 2022 के बाद होल्डिंग अच्छी खासी बढ़ चुकी है, यहाँ पर बढ़ रही है होल्डिंग। तो यहाँ पर बाकी चीज़ें जैसे कि यहाँ पर देखते हैं, अब यहाँ पर क्या करते हैं, जेके पेपर को हम क्या करते हैं, यहाँ पर जाते हैं ओके ट्रेडिंग व्यू में। अब आपको निवेश करना है, है कि नहीं। अब ये तो हो गया हमारे लिए सेलेक्ट स्टॉक, यहाँ पर स्टॉक का सिलेक्शन हो गया। अब यहाँ पर क्या करना है आपको, अब इसके अंदर निवेश करने के लिए आपको एक मतलब निवेश करते टाइम भी आपको देखना है कि अब देखिए हमने जो स्टॉक सेलेक्ट किया काफ़ी अच्छा स्टॉक सेलेक्ट किया, अब इसके अंदर अपॉर्चुनिटी फाइंड करनी है आपको। जब भी अपॉर्चुनिटी आएगी तब आपको निवेश करना है। ओके, तो जैसे कि देखिए अब यहाँ पर मैंने लगा लिया इसे। अब जैसे कि मैं यहाँ पर लगाता हूँ जे के पेपर, ओके, यहाँ पर देखिए अब यहाँ पर आ गया एन एस सी। ओके, और यहाँ पर एन एस सी पर मैंने क्लिक किया। ओके, ये स्टॉक यहाँ पर आ गया। अब देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है, अब देखिए यहाँ पर मैंने क्या किया है, सिर्फ यहाँ पर मूविंग एवरेज लगाई है। ओके ठीक है, यहाँ पर देखिए तो ये 200, ओके 100, 50, ओके ठीक है, इस तरीके से। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, अ, कुछ यहाँ पर मूविंग एवरेज जैसे कि 20 50 का आप लगा सकते हैं। ओके ठीक है, तो ज़्यादातर क्या करिए 50, 100 और 200 का रहने दीजिए। ओके ठीक है, यहाँ पर तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, ओके ठीक है, इसे एडिट कर देता हूँ। ओके, इतने की ज़रूरत है नहीं है। तो जैसे कि यहाँ पर देखिए ये 200 है, ये 100 है, ये 50 है और ये 20 है। ओके, इस तरीके से आप रहने दे सकते हैं। तो जैसे कि मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, इसे 20 को भी हटा देता हूँ, कोई बात नहीं है। ओके, अब ये 50, 100 और 200 यहाँ पर है, तो इसे क्या कर सकते हैं आप, 50 और 200 को रहने दीजिए। ओके, इस तरीके से। अब देखिए ये मैंने ये मैंने सिर्फ आपको बता रहा हूँ, कोई भी स्ट्रैटेजी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अब देखिए इसके अंदर आपको क्या करना है, एक बड़ा टाइम फ्रेम लगाइए, जैसे कि एक मंथली लगाइए सबसे पहले। ओके, अब देखिए मंथली में आपको कितने अच्छे अच्छे पैटर्न यहाँ पर मिलेंगे। सबसे पहले देखिए मंथली में देखिए क्या हो चुका है, यहाँ पर देखिए पैटर्न बन चुका है। मतलब आपके बुलिश में, मतलब मार्केट अपसाइड में जाने के जो भी पैटर्न बनेंगे ना, वो काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल आपके हो जाएंगे, ये यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। ओके ठीक है, उसके बाद देखिए यहाँ पर एक पैटर्न बना था। ओके ठीक है, अब ये पैटर्न आपको ये मंथली के चार्ट पे नहीं, डेली के चार्ट में अच्छा खासा मिलेगा ये। ओके ठीक है, यहाँ पर उसके बाद देखिए अब यहाँ पर दिख रहा है आपको ये। ओके, अभी इसे आप थोड़ा सा छोटे टाइम फ्रेम पर जाएंगे ना तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा, एक अच्छे से दिखाई देगा। ओके ठीक है, अभी यहाँ पर जाएगा, यहाँ पर एक सपोर्ट है, मंथली का सपोर्ट है यहाँ पर, तो ये एक अच्छा ऐसा भी जा सकता है। ओके, इस तरीके से। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, मतलब क्या है देखिए, अब देखिए हमने इतने क्वालिटी के साथ स्टॉक का सिलेक्शन किया हुआ है, कंपनी इतनी अच्छी खासी है। अब हमें क्या करना है, सिर्फ हमें सिर्फ बुलिश पैटर्न जो भी बन रहे हैं अच्छे खासे उसके अंदर हमें निवेश करना है, क्योंकि हमने स्टॉक का सिलेक्शन अच्छे किया है, कंपनी काफ़ी अच्छी है। अब ये तो कंपनी यहाँ पर होने वाली, नीचे नहीं आने वाली है। ओके, मतलब फंडामेंटल अच्छे स्टॉक सेलेक्ट किया तो डेफिनेटली वो कंपनी अच्छी है, तो डेफिनेटली स्टॉक ऊपर ही जाएगा। हो सकता है आज नहीं तो कल चला जाएगा, लेकिन ऐसे स्टॉक में आपके बुलिश पैटर्न काफ़ी अच्छे चलते हैं। अब यहाँ पर क्या करना है आपको, जैसे कि इसे मैं पूरा डिलीट कर देता हूँ इसे। ओके ठीक है, ऑलरेडी जो भी चार्ट वगैरह होंगे सभी। ओके ठीक है, अब यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, इसको मैं कर देता हूँ वीकली चार्ट। ओके ठीक है, यहाँ पर देखिए यहाँ पर एक बना था। ओके ठीक है, यहाँ पर, और इसे अगर आप ले लेंगे इस तरीके से। तो यहाँ पर क्या हुआ था, इसका ब्रेकआउट यहाँ पर हुआ था। ओके, इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हुआ था यहाँ पर। ब्रेकआउट होने के बाद देखिए जैसे ही इसने यहाँ पर इस ब्रेकआउट के बाद देखिए मूविंग एवरेज का सपोर्ट है, ब्रेकआउट किया है, फिर से सपोर्ट लिया और देखिए मोमेंटम किस तरीके से आपको मिल गया। ओके, मतलब बहुत ही अच्छा मोमेंटम मिल गया आपको यहाँ पर। अब इस मोमेंटम के बाद अगर आप यहाँ पर इसे डेली करेंगे, ओके, यहाँ पर देखिए डेली के चार्ट में बहुत ही अच्छे से आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तो डेली के चार्ट में देखिए यहाँ पर क्या हो चुका है, यहाँ पर आपने क्या किया है, देखिए ये ट्रेंड लाइन का देखिए सपोर्ट, यहाँ पर ही सपोर्ट, यहाँ पर सपोर्ट है, यहाँ पर सपोर्ट है, यहाँ पर एक सपोर्ट है और यहाँ पर देखिए इन रेजिस्टेंस को इसने ब्रेक किया था। अब देखिए यहाँ पर क्या हो चुका है, ये कंसोलिडेशन हुआ फिर से और फिर से इसका ब्रेकआउट यहाँ पर देखने को मिला आपको और यहाँ से देखिए बूम यहाँ पर होगा। ओके ठीक है, मतलब देखिए आपने कई बार पैटर्न देखे होंगे, ऊपर गया, कंसोलिडेशन किया, ओके, और जैसे ब्रेक करता है मार्केट थोड़ा सा यहाँ पर एक पैटर्न बनाता है और उसके बाद मार्केट बुलिश, ओके, मतलब अच्छा खासा मोमेंटम करता है। यहाँ पर भी देखेंगे आप नीचे से ऊपर गया मार्केट, इस रेंज में यहाँ पर खेल गया मार्केट, ओके, इस तरीके से फिर से ब्रेक किया, एक फिर से कंसोलिडेशन का पैटर्न बनाया और एक बूम हो गया, ओके, इस तरीके से। तो यही होता है। तो ऐसे पैटर्न जो है आपको काफ़ी अच्छे मिलते हैं ऐसे स्टॉक में। लेकिन स्टॉक का सिलेक्शन कैसे किया हमने, आपने भी देखा होगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर भी क्या हुआ है, यहाँ पर देखिए, ओके, इस लाइन को उठाइए, इस पॉइंट को टच करिए, आपको इस तरीके से लाइन मिलेगी। देखिए इसका ब्रेकआउट हुआ, देखिए वो, ओके, इस तरीके से। और आपको टारगेट कितना लगाना है, ये जो दिख रहा है आपको इतना डिस्टेंस, ये डिस्टेंस यहाँ से लगाइए इतना, आपको टारगेट भी यहाँ पर मिल जाएगा। तो इस तरीके से क्या होता है, आपके स्विंग ट्रेड अच्छे चले जाएंगे। ट्राई करके देखिए आपको यहाँ पर क्या लग रहा है इसका, ओके ठीक है, यहाँ पर इस तरीके से। अब देखिए ये इतना साइडवेज हो रहा है तो थोड़ा बहुत यहाँ पर क्या करिए, वीकली चार्ट लगाइए। वीकली चार्ट में आपको पता चलेगा कि बड़ा टाइम फ्रेम पे क्या चल रहा है मार्केट के अंदर, ओके ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे अभी मार्केट थोड़ा बहुत डाउन साइड आ रहा है, डाउन साइड आ रहा है तो यहाँ पर एक सपोर्ट है, देखेंगे बाद में अगर ये ऊपर चला जाए, क्योंकि अभी मार्केट डाउन साइड आ रहा है सभी के सभी मार्केट, तो अभी आपको क्या करना है, शांति से बैठ जाना है, जल्दबाजी नहीं करने की, मुझे हर मंथ मुझे प्रॉफिट होना चाहिए, ओके ठीक है, ये बात यहाँ पर ध्यान में रखना है। तो ऐसे अगर आप करेंगे तो डेफिनेटली आपकी एक्यूरेसी थोड़ी यहाँ पर बढ़ जाएंगी। अगर आप कुछ भी नहीं कर रहे थे फॉलो, तो इसे फॉलो करके देखिए आपको क्या लग रहा है इसके बारे में। देखिए स्टॉक का सिलेक्शन तो किया आपने अच्छा, बाकी आपके अंदर आपके पास कोई स्ट्रैटेजी है उसका इस्तेमाल ऐसे स्टॉक में करिए, तो देखिए आपको कितना अच्छा रिजल्ट यहाँ पर मिलते हैं। तो यही है दोस्तों यहाँ पर आज का वीडियो यहाँ पर इस स्ट्रैटेजी के बारे में। तो आपको यहाँ पर क्या लग रहा है इसके बारे में, अब देखिए ये जो मैंने बताया था आपको, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए यहाँ पर, ओके ठीक है। यहाँ पर लेने के बाद आप अपना स्क्रीनर बनाइए। स्क्रीनर बनाने का वीडियो मैंने ऑलरेडी यहाँ पर बनाया है आपको, स्क्रीनर का स्टॉक स्क्रीनर पर वीडियो, मतलब खुद का स्टॉक स्क्रीनर कैसे बनाना है यहाँ पर आप जाकर देखिए कैसे बनाना है, ओके। बाकी सभी चीज़ें मैंने एक्सप्लेन की है, आप जाकर यहाँ पर देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks for watching this video.